नमस्कार, स्वागत है आपका Priya's Veg Kitchen में। आज मैं आपके साथ share करने वाली हूँ तिल गुड़ की चिक्की। कड़ाके की ठंड में पड़ रही है और ऐसे में तिल गुड़ की चिक्की खाना हम सबको बहुत ही अच्छा लगता है। ख़ास करके आज की जो तिल गुड़ की चिक्की मैंने बनाई है, ये इसमें मैंने एक ख़ास इंग्रेडिएंट डाला है जिसका कि आयुर्वेद में बहुत ही ज़्यादा महत्व है और इसके इस्तेमाल से हमें सर्दियों में इसके कई सारे फ़ायदे भी मिलते हैं। वैसे तो तिल में ऐसे ही तिल के इस्तेमाल से हमें कैल्शियम बहुत सारे मात्रा में मिलते हैं, क्योंकि कैल्शियम हमारी हड्डियों के लिए बहुत अच्छे होते हैं, तो इसलिए तिल गुड़ का सेवन हमारे लिए बहुत अच्छा होता है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो ये है गुड़ जिसे मैंने कि कद्दूकस कर किया हुआ है। तो 200 ग्राम गुड़ और 250 ग्राम सफ़ेद तिल लिया है मैंने, और ये है कुछ बादाम के फ्लेक्स। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो मैंने चढ़ा लिया है गैस के ऊपर एक पैन और इसमें हम तिल को ड्राई रोस्ट कर लेंगे। तो लगातार चलाते हुए मीडियम फ्लेम पे हम इसे रोस्ट करेंगे। तिल के रोस्ट होते ही ये जस्ट डबल हो जाता है तिल, और इसमें इसके थोड़े कलर भी चेंज हो जाते हैं। तो ये देखिए, आप देख पा रहे होंगे कि तिल का कलर चेंज हो चुका है और ये जस्ट डबल दिखने लगा है, क्योंकि जैसे ही ये रोस्ट होता है ये बिल्कुल फुले फुले से इसके सारे दाने हो जाते हैं। तो चलिए अब हम निकाल लेंगे एक दूसरे बर्तन में। तो हमने यहाँ पर इसे रोस्ट करके ट्रे में फैला दिया है और वापस से पैन चढ़ाकर हम डालेंगे इसमें घी। तो इसमें मैं डाल रही हूँ एक चम्मच देसी घी। घी के मेल्ट होते ही हम इसमें कद्दूकस किया हुआ गुड़ डाल देंगे। तो घी हमारा मेल्ट हो चुका है और अब हम डाल देंगे ये 200 ग्राम घी गुड़। 250 ग्राम तिल में हमने 200 ग्राम गुड़ डाले हैं और 4 से 5 चम्मच हम इसमें पानी डालेंगे। पानी हमने इसमें कम ही डाला है क्योंकि इससे हमारे पाक जल्दी तैयार हो जाएंगे। तो अब इसे हमें धीमी आंच पे लगातार चलाते हुए इसे मेल्ट करना होगा। मेल्ट होने शुरू हो चुके हैं। तो ये गुड़ हमारा मेल्ट हो चुका है और गुड़ के मेल्ट होते ही हम इसमें डालेंगे ये soth ka pawder. इसी इंग्रेडिएंट के बारे में मैंने आपसे कहा था कि ये विंटर में ज़रूर चिक्की bnate vakt आप डालें। तो इसमें हमने डाला है एक चम्मच soth ka pawder और एक चम्मच इसमें हमने डाला है ilaichi ka pawder.
एक तो सौंठ और इलायची का पाउडर दोनों डालने से इसकी खुशबू बहुत अच्छी आती है इससे, चिक्की से, और ये सौंठ का पाउडर डालने से हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा ये फ़ायदेमंद भी होता है। तो अब हमने ले लिया है एक कटोरी में ठंडा पानी और गुड़ को हम उसमें डालकर चेक करते जाएंगे। तो गुड़ को हमने डाला है और डालने के बाद अगर वो गोले बन के खींच रहे हैं, अभी ये खींच रहे हैं, इसका मतलब कि अभी हमारा गुड़ बिल्कुल भी तैयार नहीं हुआ है। तो इसमें हम वापस से उसको डाल देंगे और फिर हम दूसरा गुड़ डालकर देखेंगे। जब तक ये कट की आवाज़ ना आए, ये देखिए बिल्कुल कट-कट की आवाज़ जब आने लगे तो समझिए कि हमारा गुड़ बिल्कुल तैयार हो चुका है। तो हमारे गुड़ से कटकट की आवाज़ आनी शुरू हो गई है। तो अब हम डाल देंगे इस स्टेज पे beking soda. तो beking soda हम डाल रहे हैं इसमें आधा चम्मच, हाफ टी स्पून इसमें हमने beking soda डाला है। beking soda डालते ही आप ये देख पा रहे होंगे कि गुड़ कितना झागदार और हल्का दिखने लगा है। तो इस स्टेज पर हम डाल देंगे तिल। तो रोस्ट किया हुआ तिल डालकर हम इसे जल्दी जल्दी मिला लेंगे और इसके बाद हम गैस से हटाकर और थाली या ट्रे में घी लगाकर इसे चिकना कर लेंगे और सारे मिक्सचर को हम निकालकर इस पर थोड़ा सा हाथ से गोले बनाकर फिर इसे शेप कर देंगे, जिस भी शेप में आपको करना है। तो इस काम को ज़रा हमें फास्ट फास्ट करना होगा। बेलन में भी हमने थोड़ा सा घी लगा लिया है चिकना करने के लिए और अब इस प्रोसेस को हम थोड़ा फास्ट फास्ट करेंगे, क्योंकि फास्ट फास्ट करने से ये अच्छे से हम जो भी शेप देना चाहते हैं उससे दे लेंगे। तो इसे हमने अच्छे से बिल्कुल पतला बेल लिया है और बेलने के बाद हम ऊपर से थोड़ा सा ये बादाम का फ्लेक फैला देंगे। वापस से हम रोलर को घुमा लेंगे ताकि ये अच्छे से चिपक जाए। ठंडा अगर हो जाएगा तो ये अच्छे से चिपक नहीं पाएगा। तो इस काम को हमें थोड़ा जल्दी जल्दी करना होगा। और मैंने लिया है यहाँ पर ये एक बॉटल का ढक्कन, आप चाहे तो कुकी कटर भी ले सकते हैं। मैंने यहाँ पे बहुत छोटे से बॉटल के ढक्कन को इस्तेमाल किया है और इससे हमने शेप दिया है। तो ये देखिए हमने इसे काट लिया है और काट कर ये आप देख पा रहे हैं कि कितना बढ़िया ये हमारा शेप निकल कर तैयार हुआ है। तो आप बस ये हमारा फटाफट से हम निकाल लेंगे और बाकी के जो किनारे हमने जो साइड किए थे, निकाले थे, इसे हम फटाफट से छोटे-छोटे गोले बनाकर गोल गोल तिलकुट हम बनाकर तैयार कर लेंगे। किनारों से हमारे ये तिलकुट बनकर तैयार हो जाएंगे। तो इस, इस काम को थोड़ा फास्ट फास्ट करेंगे तभी हम इसको एक सार करके और इसे शेप दे पाएंगे, चाहे जो भी शेप देना हो। तो ये एक हमने ये चिक्की तैयार कर लिया और ये बाकी के जो किनारे हमने निकाले थे तो इससे हमने ये छोटे-छोटे बॉल्स इसके बनाकर तैयार कर लिए हैं। तो देखिए किस तरह से हमारे कितना खूबसूरत ये हमारा चिक्की भी बनकर तैयार हो गया है और जो किनारे हमने निकाले थे उससे हमारा बनके तैयार हो गया है ये छोटा-छोटा तिलकुट। तो आपको देखकर पता चल रहा होगा कि ये कितना बढ़िया बना है और अभी मैं दिखाती हूँ कि ये कितना खस्ता और क्रिस्प बना है। देखिए ये टन की आवाज़ आ रही है, मतलब आवाज़ टन की आ रही है, लेकिन खाएंगे आप तो ये बिल्कुल भी खस्ता और क्रिस्प बनकर तैयार हुआ है। देखिए ये कितना खस्ता बन के तैयार हुआ है, तोड़ने से आपको पता चल रहा होगा और मुंह में जाते ही ये बिल्कुल मेल्ट हो जाएगा। खाना शुरू करेंगे, बिल्कुल भी वो दांत की वो मशक्क़त नहीं करनी पड़ेगी दांत को कि ये बस तिलकुट खाने में बस दांत को एकदम कट कट की आवाज़ आए और हम इसे काट भी ना पाए। मार्केट वाली तिलकुट हमारी ऐसी ही होती है, देखने में तो बहुत खूबसूरत होता है लेकिन दांत की मशक्क़त, दांत को बहुत ज़्यादा मशक्क़त करनी पड़ती है। तो चलिए आप भी घर में इस तरह से बनाइए और हमें कमेंट करके बताइए कि आपको हमारी बनाई हुई recipe कैसी लगी। तो चलिए मिलते हैं फिर एक और नई recipe के साथ, तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय।